हेलो Goenkans, आज की हिंदी की कक्षा में आपका विषय है पाठ तेरह मुहावरे। नवीन हिंदी व्यवहारिक व्याकरण तथा रचना भाग पाँच से मुहावरे पढ़ेंगे, पृष्ठ संख्या बहत्तर से। भाषा में कुछ शब्दों का प्रयोग विशेष अर्थ प्रकट करने के लिए किया जाता है, जैसे मंत्री जी ने युवक की पीठ सहलाई, कभी ना कभी तो हमारे दिन भी फिरेंगे, हमारे सैनिक शत्रु सेना पर टूट पड़े। जैसे भैंस के आगे बीन बजाना, मूर्ख व्यक्ति को ज्ञान की बातें समझाना। Goenkans, मुहावरा बेसिकली होता, वास्तव में मुहावरे का जो अर्थ है, मुहावरा शब्द अरबी की भाषा का शब्द है, जिसका अर्थ है अभ्यास होना या आदि होना। इस प्रकार मुहावरा शब्द अपने आप में यानी स्वयं में, क्योंकि ये अपने आप में सामान्य अर्थ को छोड़कर असामान्य अर्थ प्रकट करता है। वाक्यांश शब्द से स्पष्ट है कि मुहावरा संक्षिप्त होता है यानी छोटा होता है, परंतु अपने इस संक्षिप्त रूप में ही किसी बड़े विचार या भाव को प्रकट करता है। मुहावरे की जो परिभाषा है वो कुछ इस तरह से है। मुहावरा शब्द अरबी भाषा से लिया गया है, जिसका अर्थ होता है अभ्यास करना। हिंदी भाषा में मुहावरे का प्रयोग भाषा को सुंदर, प्रभावशाली, संक्षिप्त तथा सरल बनाने के लिए किया जाता है। ये वाक्यांश होते हैं। इनका प्रयोग करते समय इनका शाब्दिक अर्थ ना लिखकर विशेष अर्थ लिखा जाता है। मुहावरे की परिभाषा क्या है? मुहावरे अरबी भाषा का शब्द है जिसका शाब्दिक अर्थ अभ्यास करना है। जो शब्द अपने साधारण अर्थ को छोड़कर विशेष अर्थ को व्यक्त करते हैं, हिंदी में ऐसे वाक्यांश को मुहावरा कहते हैं। मुहावरे को अंग्रेजी में इडियम्स कहते हैं। मुहावरा बनाते समय या लिखते समय वाक्य में प्रयोग करने के सामान्य नियम कुछ इस तरह से हैं। सबसे पहले हमें मुहावरे का अर्थ पता होना चाहिए कि इस मुहावरे का अर्थ क्या है, तभी हम उस मुहावरे का प्रयोग करेंगे। इसके बाद एक सार्थक वाक्य का निर्माण करेंगे यानी बनाएंगे। इस वाक्य पर, पर हमें इस प्रकार का होना चाहिए जो मुहावरे के अर्थ को व्यक्त करता हो। वाक्य प्रयोग में मुहावरे का अर्थ नहीं लिखा जाता, बल्कि मुहावरे को ही वाक्य प्रयोग में लिखा जाता है। उदाहरण, यदि हम नौ दो ग्यारह होना, नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का प्रयोग करेंगे तो सबसे पहले उसके अर्थ पर ध्यान देंगे। नौ दो ग्यारह होना मुहावरे का अर्थ भाग जाना है और इस मुहावरे का प्रयोग इस प्रकार करेंगे कि भाग जाना अर्थ ना लिखकर हम नौ दो ग्यारह लिखेंगे। जैसे पुलिस को देखकर चोर नौ दो ग्यारह हो गए। काम तमाम करना, जान से मार डालना, सैनिक ने एक ही वार से शत्रु का काम तमाम कर दिया।
दूसरा अर्थ है गले लगना, बहुत प्यार करना, बहुत ज़्यादा प्यार करना। ईद के अवसर पर मुसलमान एक दूसरे के।